अलो एव्रिवान, वेलकम टू गोली जेस्ट फुल किचन, आज हम पपड़ी चाट की जगे एक पपड़ी स्टार्टर लेकर आए हैं, जो आप किसी के भी आने पर बना सकते हैं, तो हमने यहाँ पर ली हैं, यह कुछ पपड़ियां, पतली-पतली पपड़ी हैं, यह हमने मस मसाले लिये हैं, भुना जीरा पाउडर है, चाट मसाला है, काला नमक है, रेचली पाउडर है, थोड़ा सा फेंट कर हमने यह दही ले लिया है, जिसमें हमने हलका सा चीनी डाली है, इसमें मिठा किया है इसको, आप चाहें तो साधा रहने दे सकते हैं, यह आलू का मसाला ह मैंने सेंविच बनाए थे उसका चक पटा मसाला बच गया है तो आप कोई भी ऐसे आलू का मसाला बना सकते हैं हरी चटनी है इंगली की चटनी है जो मैं अक्सर बना कर रखती हूं और ये कुछ कटा प्याज है अनार के दाने हैं अनार भहुत जादा लाल नहीं है और धनिया से पहले लगाएंगे दही चारो तरफ से दही फैला लेंगे इस तरह से और इसके उपर रखेंगे या अलू का मसाला जिसको भी हम अच्छे से पूरा फैला लेंगे पूरी पपड़ी पर लगाएंगे और यह बहुत अच्छी लगेगी खाने में बहुत पतली लेर लगानी है मैं बहुत मोटा नहीं इसको रखना है पतली सी लेर लगानी है इसके उपर अब हम डालेंगे हरी चट्नी पहले इमली की चट्नी डालेंगे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लिटेस्ट अपडेट साथ पहुंच सके और ये डालेंगे हम थोड़ी सी इसमेहरी चटनी चटनियों में भी नमक है, तो हमें नमक जो है वो देख कर डालना है थोड़ी सी डालेंगे इसके उपर प्याज, थोड़ा सा अनार के दाने जिनका कलर बहुत अच्छा नहीं है, अधर वाइस अगर आप रेड डालेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा और थोड़ा सा ये हरा पत्ता, इसके उपर डालेंगे अब हम थोड़ा सा रेड चिली पाउडर थोड़ा सा घुना जीरा काला नमक बहुत ज़रा सा, क्योंकि नमक अलरड़ी है, बस हलका सा फ्लेवर देता है, और चाट मसाला अच्छे से तो ये लिजे हमारी ये बढ़ियासी, पपड़ी का स्टार्टर, पपड़ी चाट त्यार है तो करें, सारी इसी तरह से बना लेते हैं, देखें आप पास में कितनी सुंदर लग रही है इसी तरह से हम सारी बना लेंगे, और यहां मैं बताओं ये बहुत देर तक सौगी नहीं होती है अगर आप पड़ी चाट किसी को बना के देते हैं, तो फिर दही ज़्यादा पड़ा होता है, तो सौगी हो जाता है तो एक बार और फिर मैं आपको बना के दिखाती हूँ, बहुत हलका साप दही लगाएंगे और उसके उपर यालू की लेर लगाएंगे, जो हमने बहुत चटपटा तयार कर रखा है और उपर से फिर इसके चटनी है, तो बहुत ही यमी लगने वाला है ये देखे इस तरह से, और फिर वही मीठी इमली की चटनी, सौंट जिसकी रेसिपी में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगी हरी चटनी और ये चटपटा सा स्टार्टर आपका बन जाता है, कोई भी आये तो आप उसको एक-एक उठा कर वो खा सकते हैं बहुत बड़ी भी ये पपड़ी नहीं होती है और उपर से स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला, भुना जीरा और रेड चिलिप तो इसी तरह से हम सारी बना लेते हैं देखिए कितनी यमी, कितनी अच्छी ये लग रही है और ये देखिए फ्रेंज, कितनी यमी, कितनी टेस्टी, कितनी खुबसूरत ये पपड़ी चाट लग रही है पपड़ी चाट मतलब पपड़ी का स्टार्टर है और आपको मैं यहां बताओं पकड़के कि बिल्कुल भी सौगी नहीं हुई है क्रिस्पी है तो आप इस तरह से किसी को स्टार्टर के रूप में यह दे सकते हैं थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मैं रेसिपी